Hello everyone, welcome to Eklavya Study Point. आज हम क्लास ट्वेल्व का subject Tourism, जिसका unit 1 Introduction To Travel and tour Operation Business के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। इस यूनिट में बेसिकली आप समझेंगे कि TRAVEL BUSINESS का इवैल्यूएशन कैसे हुआ, जो TRAVEL TRADE है वो इंडिया में कैसे आया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा फर्स्ट टॉपिक है EVOLUTION OF TRAVEL BUSINESS। TRAVEL BUSINESS का इवैल्यूएशन कैसे हुआ। पहले के समय में लोग यात्रा तो करते थे, पर क्योंकि उनके यात्रा करने का पर्पस प्लेजर नहीं होता था, उनके यात्रा करने का पर्पस या तो बिजनेस होता था। इस वजह से बोला जाता है कि during the past time travel was there but tourism was not, because उनका पर्पस जो था वो प्लेजर नहीं होता था, इसलिए बोला जाता है। फिर जब लोगों ने डिफरेंस सीखा वर्क और लेजर के बीच में, it means जब लोगों ने काम और खाली समय के बीच में डिफरेंस सीखा, तब हमारा Tourism स्टार्ट हुआ। ठीक है। फिर 1670 में Grand Tour स्टार्ट हुआ था, वो भी एजुकेशनल पर्पस के लिए। कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि जो हमारा Grand Tour था वो क्यों स्टार्ट हुआ था और कब स्टार्ट हुआ था। तो ये 1670 में इसका पर्पस था एजुकेशनल। ओके। और फिर जब 1758 में कॉक्स एंड किंग थी जो फर्स्ट अपीयर्ड हुई थी TRAVEL AGENCY के बिजनेस में, जो हमारा TRAVEL AGENCY का बिजनेस है उसमें कॉक्स एंड किंग सबसे पहले अपीयर्ड हुई थी। ठीक है। फिर जब जो हमारे बिजनेस एजेंसीज़ हैं उन्होंने ट्रैवल रिलेटेड सर्विसेज को सेल किया, सेल करना डेवलप किया, तब जो है हमारी Tourism इंडस्ट्री स्टार्ट हुई थी। तो आई होप कि आपको इतना समझ में आया होगा। तो नेक्स्ट हम आ जाते हैं TRAVEL TRADE IN INDIA। जो ट्रैवल का व्यापार है वो इंडिया में कैसे आया। ठीक है। In 1920 Jinnah and Co the first TRAVEL AGENCY organised, जिसने इंडियन ट्रैवलर्स के लिए अब्रॉड और इंडिया में फर्स्ट TRAVEL AGENCY थी जीना एंड को, जिन्होंने इंडियन ट्रैवलर्स के लिए अब्रॉड में भी और इंडिया में भी ऑर्गेनाइज किया था। क्या? ग्रुप टूर। ग्रुप टूर को ऑर्गेनाइज किया था 1920 में। ठीक है। फिर 1951 में TRAVEL AGENT Association of India यानी टाई, उसका फॉर्म हुआ। उस वो इसलिए फॉर्म हुआ था कि जो हमारा TRAVEL TRADE का जो व्यापार है ट्रैवल का, उसको ऑर्गेनाइज करने के लिए 1951 में TRAVEL AGENT Association of India TAI की स्थापना हुई। ठीक है।
फिर 1961 में जीना एंड को और दो और अदर इंडियन कंपनीज थी जो एक साथ कंपोजाइट हुई, कंबाइन हुई और उनको जाना गया TRAVEL CORPORATION OF INDIA LTD TCI के नाम से। ये बहुत बारी क्वेश्चन आ जाता है कि टीसीआई का फुल फॉर्म क्या है, तो TRAVEL CORPORATION OF INDIA LTD, ठीक है। फिर नेक्स्ट हम आ जाते हैं TRAVEL AGENCY। TRAVEL AGENCY क्या होती है? कोई भी इम्पोर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन जो टूरिज़्म के प्राइवेट सेक्टर में बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट एंड क्रूशियल रोल निभाती है इन द एंटायर प्रोसेस। किसी भी कंट्री या फिर डेस्टिनेशन के टूरिज़्म को प्रमोट करना और डेवलप करने में जो हमारी TRAVEL AGENCY होती है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल निभाती है, ठीक है। अगर किसी कंट्री या फिर डेस्टिनेशन का जो टूरिज़्म है वो कितना प्रमोट है वो उस TRAVEL AGENCY, वहाँ की ट्रैवल एजेंसीज पर ही डिपेंड करता है। तो हमारे जो TRAVEL AGENCY है उसके कुछ, कुछ मेन फीचर्स हो जाते हैं, होते हैं जिसको हम डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट होता है कि जो हमारे क्लाइंट्स होते हैं और जो प्रिंसिपल सप्लायर होता है, जो सारी सर्विसेज वगैरह देता है प्रिंसिपल सप्लायर, उनके बीच में लिंक बनाना, वो भी इम्पोर्टेंट लिंक बनाना, वो भी किसका काम होता है, TRAVEL AGENCY का। कई बार ही क्या होता है, मैंने जैसे आपको बताया, किसी भी कंट्री या फिर डेस्टिनेशन में ट्रैवल को प्रमोट करना, डेवलप करना किसकी जिम्मेदारी होती है, TRAVEL AGENCY की। तो उसकी वजह से क्या होता है, वहाँ का इमेज बिल्ड हो जाता है। दैट्स वाई कई बार ट्रैवल एजेंसीज को इमेज बिल्डर भी बोल दिया जाता है, ठीक है। और फिर थर्ड हमारा टॉपिक आ जाता है कि जो, आ, जितने भी ऑथेंटिक और रिलायबल ट्रैवल इन्फॉर्मेशन होती हैं, ट्रैवल रिलेटेड जितनी भी इन्फॉर्मेशन वगैरह होंगी, कौन सी सर्विसेज हैं, कब मिलेंगी, कैसे मिलेंगी, ये सारी, अ, जो इन्फॉर्मेशन होती हैं वो TRAVEL AGENCY प्रोवाइड कराती है, ठीक है। तो आई होप कि आपको इतना समझ में आ रहा होगा। फिर जो लास्ट हमारा हो जाता है कि जो हमारा क्लाइंट्स होते हैं और जो वेंडर्स होता है, वेंडर्स मीन जो किसी भी प्रोडक्ट को सेल कर रहा होता है, उसके बीच यानी कि क्लाइंट्स और जो वेंडर्स होते हैं उनके बीच गुड रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करना भी किसकी जिम्मेदारी होती है, TRAVEL AGENCY की। तो यहाँ पे हमारा TRAVEL AGENCY क्लियर हो जाता है। तो नेक्स्ट हम आ जाते हैं टाइप्स ऑफ ट्रैवल एजेंसीज। जो हमारी TRAVEL AGENCY होती है उसके टू टाइप्स होते हैं। फर्स्ट होता है Retail Travel Agency और सेकंड होता है Wholesale Travel Agency। तो नेक्स्ट की स्लाइड में हम इसको ही डिटेल में एक्सप्लेन करने वाले हैं। फर्स्ट हमारा है Retail Travel Agency। Retail Travel Agency क्या होती है? एक Retail Travel Agency वो होती है जो डायरेक्टली पब्लिक को अप-, प्रोडक्ट्स को सप्लायर के तौर पर डायरेक्टली पब्लिक को, अ, सेल कर देती है और फिर रिटर्न में क्या लेती है, कमीशन कमाती है।
जो Retail Travel Agency होती है वो डायरेक्टली पब्लिक को जितनी भी सेल सर्विसेज वगैरह होती हैं वो सेल कर देती है ऑन बिहाफ ऑफ सप्लायर, और फिर रिटर्न में क्या होता है उसको कमीशन मिलता है। तो जो ये कमीशन मिलता है उसको, वो कमीशन मिलता है उसको वेंडर से। तो जो ये कमीशन मिलता है, रिसीव्ड होता है उसको वेंडर से, वही होता है उसके रिवेन्यू का सोर्स। कई बार क्वेश्चन आता है कि जो ट्रैवल एजेंसीज होती हैं, जो Retail Travel Agency होती है, उसका मेन रिवेन्यू का सोर्स क्या होता है? तो जो कमीशन उसको रिसीव्ड होता है वेंडर से, वही उसके रिवेन्यू का सोर्स होता है। ठीक है, फिर नेक्स्ट हम आ जाते हैं wholesale travel agency. Wholesale travel agency क्या होती है? जैसे कि नाम से पता चल रहा है, wholesale travel agency. Wholesale travel agencies क्या होती हैं? ये चीज़ों को बल्क में ख़रीदती हैं, ठीक है, मतलब बहुत अधिक मात्रा में खरीद लेती हैं, बल्क में ख़रीद लेती हैं और फिर डिज़ाइन करती हैं एक पैकेज टूर। कई बार क्या होता है, कई फ़्लाइट्स का और होटल्स के बहुत होटल्स के बहुत सारे कमरे या फ़्लाइट्स के बहुत सारे टिकट्स को वो एक साथ बुक कर लेते हैं। तो इस वजह से क्या होता है, उनको वॉल्यूम ऑफ डिस्काउंट मिल जाता है फ्रॉम द प्रिंसिपल सप्लायर्स। तो इस बार इस होलसेलर वाले में हमारे क्वेश्चन आ जाता है कि जो होलसेलर ट्रैवल एजेंसी होती है उसका रिवेन्यू का सोर्स क्या होता है या फिर उनका प्रॉफिट जनरेट कहाँ से होता है। तो उनका प्रॉफिट इस वजह से हो जाता है कि जो प्रिंसिपल सप्लायर्स होते हैं वो उनको बहुत अधिक मात्रा में डिस्काउंट दे देते हैं, क्योंकि जैसा मैंने अभी बताया क्योंकि वो फ़्लाइट्स की टिकट्स को बहुत सारा ख़रीद लेंगे, किसी होटल के बहुत सारे रूम को एक साथ ऑर्डर करवा लेते हैं, दैट्स वाई उनको अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाता है प्रिंसिपल सप्लायर से। तो वही उनके प्रॉफिट का ऑप्शन होता है, रिवेन्यू का सोर्स होता है। ठीक है, तो नेक्स्ट हम आ जाते हैं, एक छोटा सा टॉपिक है हमारा Travel Agent. Travel Agent कौन होता है? कोई भी इंडिविजुअल जो किसी ट्रैवल एजेंसी के लिए एक्ट करता है, ट्रैवल एजेंसी के लिए काम करता है, एक्ट करता है, उसको हम Travel Agent कहते हैं। उस कंपनी का वो Travel Agent हो जाता है। ठीक है, आई होप कि आपको इतना यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। तो नेक्स्ट हम आ जाते हैं tour operator operator and types of tour operator. Tour operator नाम से पता चलता है जैसे कि ऑपरेटर, ऑपरेट करना है ना, तो जो हमारा टूर होता है उसको ऑपरेट करवाना। ठीक है, तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है, फर्म हो सकता है या फिर कंपनी, जो इंडिविजुअली ट्रैवल रिलेटेड जितने भी कंपोनेंट सर्विसेज वगैरह होती हैं उनको सेपरेटली ख़रीद लेते हैं सप्लायर से और फिर उनको कंबाइन कर देते हैं एक पैकेज टूर में। कंपोनेंट्स को ख़रीदा और उनको कंबाइन कर दिया एक पैकेज टूर में, और फिर क्या होता है, कंबाइन करने के बाद उस पर वो अपना ओन प्राइस टैग लगाकर और पब्लिक को बेच देते हैं। या तो वो पब्लिक को डायरेक्टली बेच देते हैं या फिर मिडल मैन के थ्रू बेच देते हैं। तो उसी को हम टूर ऑपरेटर कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारा आ जाता है टाइप्स ऑफ टूर ऑपरेटर।
जब हम जब हम टाइप्स ऑफ टूर ऑपरेटर की बात करते हैं तो हमारे पास फोर टाइप्स होते हैं, inbound tour operator, outbound tour operator, domestic tour operator और ground operators. Inbound tour operators में क्या होता है, कई बार इनको इनकमिंग टूर ऑपरेटर्स के नाम से भी बोल दिया जाता है, क्योंकि इफ अगर हम एग्जाम्पल की बात करें, मान लीजिए कोई भी अमेरिकन टूरिस्ट का ग्रुप है, ठीक है, जो इंडिया में विज़िट करना चाहता है, तो एक कंपनी है टीसीआई, जैसा कि मैंने अभी पहले की स्लाइड में बताया था। तो जो टीसीआई कंपनी है वो इंडिया की है, ठीक है, और जो टीसीआई कंपनी है वो सारी अरेंजमेंट्स वगैरह करेगी इंडिया में, किसके लिए, अमेरिकन टूरिस्ट के लिए। तो इस सिचुएशन में जो ऑपरेटर है वो इनबाउंड टूर ऑपरेटर कहलाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट हम आ जाते हैं outbound tour operator. Outbound tour operators कौन होते हैं? हम इनबाउंड टूर ऑपरेटर का अपोजिट समझ सकते हैं आउटबाउंड टूर ऑपरेटर्स को, ठीक है। इसमें क्या होगा, मान लीजिए कोई इंडिया के ट्रैवलर्स हैं, ठीक है, और वो इंडिया से बाहर किसी अदर कंट्री में विजिट करना चाहते हैं, तो उस सिचुएशन में कोई भी जो कंपनी होगी वो इंडिया की होगी, पर अरेंजमेंट्स वो किसके लिए करवाएगी, इंडिया के किसी बाहर कंट्री के लिए। तो उस सिचुएशन में जो कंपनी होगी, ऑपरेटर होगा, वो आउटबाउंड टूर ऑपरेटर कहलाएगा, ठीक है। फिर हम नेक्स्ट आ जाते हैं domestic tour operator. Domestic tour operator क्या होते हैं, इसमें क्या होता है ना कि within your boundary of your home home country. इसमें क्या होता है, मान लीजिए फॉर एग्जांपल कि इंडिया के ट्रैवलर्स हैं और वो इंडिया में ही विजिट करना चाहते हैं, तो इस सिचुएशन में क्या होगा, जो ऑपरेटर होगा वो इंडिया में ही रह के और सारी फैसिलिटीज़ बनाएगा किसके लिए, इंडिया के लिए ही। तो उस सिचुएशन में वो डोमेस्टिक टूर ऑपरेटर कहलाएगा within the home country, ठीक है। लास्ट हमारा आ जाता है डेस्टिनेशन मैनेजमेंट कंपनीज या फिर Grand Tour ऑपरेटर्स। इसमें क्या होता है, इसको हम एग्जाम्पल से समझे तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। मान लीजिए कोई कंपनी है जिसकी जो वो ऑफिस है वो दिल्ली में है और जो टूरिस्ट है वो गोवा में घूमना चाहता है, तो ऐसा तो नहीं है ना कि उसका ऑफिस दिल्ली में है तो वो गोवा में जाके सारी अरेंजमेंट्स वगैरह करवाएगा और फिर आएगा दिल्ली, फिर टूरिस्ट को लेके जाएगा, है ना। तो इसमें क्या होता है कि जो दिल्ली का जो ऑपरेटर है वो गोवा के किसी लोकल ऑपरेटर से कांटेक्ट करता है और सारी अरेंजमेंट्स वगैरह करा देता है। तो फिर जो गोवा का जो लोकल ऑपरेटर होगा वही हो जाता है हमारा ग्राउंड ऑपरेटर, ठीक है। तो आई होप कि आपको इतना समझ में आ गया होगा। तो नेक्स्ट हम आ जाते हैं difference between travel agencies and tour operators. जो हमारी TRAVEL AGENCIES होती हैं और जो टूर ऑपरेटर होता है उसके बीच में डिफरेंस क्या होता है। एक टूर ऑपरेटर जो होता है वो सर्टेनली सर्विसेज को ख़रीदता है from the different suppliers, different companies. जो टूर ऑपरेटर होगा वो डिफरेंट कंपनीज से जितनी भी सर्विसेज वगैरह है उसको ख़रीदता है। पर जो TRAVEL AGENCY होती है वो एक इंडिपेंडेंट रीसेलर की तरह काम करती है, ठीक है। और फिर सेकंड डिफरेंस की जब हम बात करते हैं तो जो टूर ऑपरेटर होता है वो कंपैरेटिवली लार्ज कंपनी होती है in comparison to travel agency. अगर हम कंपैरिजन करें तो जो टूर ऑपरेटर होगा वो लार्ज कंपनी होगी TRAVEL AGENCY के TRAVEL AGENCY के कंपैरिजन में, ठीक है। फिर जब हम थर्ड डिफरेंस की बात करते हैं तो जो TRAVEL AGENCY होती है वो हो सकता है कि वो ट्रैवल प्रोडक्ट के किसी वन कंपोनेंट से ही डील करे, किसी एक कंपोनेंट से ही डील करे, पर लेकिन जो टूर ऑपरेटर्स होते हैं वो वैरायटी ऑफ टूर प्रोग्राम्स के जो ट्रैवल प्रोडक्ट है उसके वैरायटी ऑफ टूर प्रोग्राम से डील करता है। तो आई होप कि आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा। फिर जो लास्ट टॉपिक है हमारा, इसको बड़े ध्यान से समझिएगा। इसमें क्या होता है, जैसे सभी बिजनेसेस में होते हैं एक चेन होती है हर चीज़ की, तो वैसे ही हमारा जो ट्रैवल का जो बिज़नेस है तो या टूरिज़्म का जो बिज़नेस है उसमें भी एक हमारी डिस्ट्रीब्यूशन चेन होती है जिसकी पिक्चर आपको आपके स्क्रीन पर है। तो इसमें जब हम हॉरिजॉन्टली बात करते हैं तो, तो इसमें क्या होता है, जो हमारा रिटेलर होता है वो प्रोड्यूसर से भी कनेक्टेड होता है और होलसेलर से भी कनेक्टेड होता है। बट जब हम वर्टिकली बात करते हैं तो इसमें क्या होता है, जो हमारा प्रोड्यूसर होता है, फिर होलसेलर आता है, फिर रिटेलर आता है और उसके बाद कंज्यूमर आता है। तो इस पिक्चर्स को बड़े ध्यान से समझिएगा, वर्टिकली एक के बाद एक, और जब हम हॉरिजॉन्टली बात करते हैं तो जो री-, रिटेलर्स होते हैं वो प्रोड्यूसर और होलसेलर से भी कनेक्टेड होता है। तो ये था हमारा distribution of chain in travel business. तो यहाँ पे जो हमारा यूनिट फर्स्ट है वो ख़त्म हो जाता है। आई होप कि आपको इतना यूनिट समझ में आ गया होगा। फिर भी लेकिन अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो do write in the comment section. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो do like, share and subscribe and don't forget to comment also. Thank you everyone.